सभी अभिभावकों और स्टूडेंट्स को नमस्कार। तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले kendriya vidyalaya के एडमिशन प्रोसेस के बारे में, जो कि बहुत ही जल्दी 2023-24 का सेशन है उसका स्टार्ट होने वाला है। तो अभी इसमें बहुत से अभिभावकों को ये डाउट था कि इसमें kendriya vidyalaya में केवल सेंट्रल गवर्नमेंट के जो एम्प्लॉय है उन्हीं के बच्चों का एडमिशन होता है, डिफेंस पर्सनल के हैं उन्हीं के बच्चों का एडमिशन होता है। तो ऐसा कुछ भी नहीं है। इसमें general category S C, S T, O B C, R T, right to education act के अकॉर्डिंग इनमें सभी का और जो भी कैटेगरी बच जाती हैं उनका भी एडमिशन होता है। इसमें ऐसा कुछ नहीं है कि डिफेंस पर्सनल या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय के बच्चों का ही एडमिशन होगा। इसमें कोई भी अप्लाई कर सकता है, लेकिन उनको बस प्रायोरिटी रहती है। अभी हम इसके बारे में बताते हैं कि कब इसके फॉर्म निकलेंगे, कौन-कौन सी कैटेगरी की कितनी परसेंट सीट्स रिजर्व्ड है, इसके बारे में। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि जो क्लास 1 का जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है वो ऑनलाइन मोड के द्वारा होगा और वो अभी जो स्टार्ट होगा वो मोस्ट लाइकली फरवरी में स्टार्ट हो जाएगा और उसकी बाद जो इसके प्रोसेस है वो कंटिन्यू रहेगा। आप इस चैनल पे बने रहिएगा, आपको इसमें जो भी अपडेट रहेगा वो हम वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड करवाते रहेंगे। इसके बाद बात करते हैं हम kendriya vidyalaya की जो एडमिशन शेड्यूल है वो अभी स्टार्ट हो जाएगा, वो मैंने बता ही दिया है आपको फरवरी में। इसके बाद जो इसका एडमिशन होगा वो लॉटरी सिस्टम से होगा। ऑनलाइन लॉटरी निकालेंगे, जिस भी आपने kendriya vidyalaya में आपने लगाओगे फॉर्म बच्चों का, उसमें लॉटरी निकलेगी, ऑनलाइन लॉटरी रहेगी, उसमें यदि बच्चे का नाम आता है तो बच्चे का एडमिशन हो जाएगा। और एक चीज़ मैं आपको और भी क्लियर कर देता हूँ, देर इसमें कोई भी टेस्ट या एग्ज़ाम नहीं होगा, ना कोई इंटरव्यू होगा बच्चे का एडमिशन के लिए। कक्षा 1 की बात कर रहे हैं हम। इसके बाद अभी मैं बता देता हूँ कि कौन-कौन सी कैटेगरी के लिए कितनी परसेंट सीट्स रिजर्व्ड है इसके बारे में। तो राइट टू एजुकेशन की है 25%, जो कि 10 सीट्स होती हैं, जो कि एक सेक्शन में 10 सीट, मतलब जितने भी सेक्शन रहेंगे प्रत्येक सेक्शन में 10-10 सीट रहेंगी राइट टू एजुकेशन की, या 25% जितनी भी सीट रहेंगी उसका। एससी के लिए रहेंगी 15% और एसटी के लिए 7.5% और ओबीसी के लिए 27% ये सीटें रिजर्व रहेंगी। तो इसमें आप जिस भी कट में कैटेगरी में या फिर जिस भी आप में फाइल करते हैं आप उसमें एडमिशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद भी यदि आपको कोई डाउट रहता है तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में पूछ।